नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 1 अप्रैल से 10 अप्रैल तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, भगवान की कृपा से यह 10 दिनों में आपको इस दौरान कहीं से शुभ समाचार या शुभ संदेश आपको मिलेगा और वह समाचार आपके जीवन की सबसे बड़ी हकीकत होगी, जिससे आपकी जीवन फिर से पटरी पर लौट आएगी। चारों क्षेत्रों से आपको अब खुशियां ही खुशियां होने लगेंगे। जी हाँ दोस्तों, और आपको इन दिनों में किन चीज़ों से बचना होगा, किन चीज़ों से आपको सावधान रहना है, आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। तो दोस्तों, आपका भी राशि तुला है तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें, जिससे समय समय पर हमारी नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि यह 10 दिनों में भगवान की कृपा से आपको किन क्षेत्रों से शुभ समाचार मिलने वाले हैं, आपके जीवन की हकीकत सबसे बड़ी क्या होगी और आपके जीवन फिर से पटरी पर कैसे लौटने वाले हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। दोस्तों, चाणक्य नीति ज्ञान कहते हैं कि अगर आपके पास धैर्य है तो निश्चित ही आप जीवन के हर कठिन से कठिन फैसले को सही निर्णय ले सकते हैं। अगर आपके पास धैर्य है तो निश्चित ही आप जीवन के हर कठिन से कठिन फैसले को सही निर्णय ले सकते हैं। इसी के साथ बहुत समय पड़ा है, बहुत समय पड़ा है, यही वहम सबसे बड़ा है। इसी के साथ अपने मन की किताब किसी ऐसे व्यक्ति के पास ही खोलना जो उसे पढ़ने के बाद आपको समझ भी सके। जी हाँ दोस्तों, अगर हमारे इन बातों पे सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक ज़रूर कर दें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज रात 9 बजे से आपके साथ कुछ शुभ समाचार होने वाला है। आपको स्वप्न में किसी न किसी तरह से लक्ष्मी का संदेश आएगा, जो कि पुराना गड़ा हुआ धन आपको दिखाई देने वाला है, या फिर आपको कोई शुभ संदेश आएगा जो आप बहुत दिनों से सोचे हुए थे। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों इन दिनों कोई शुभ समाचार मिलने से यह समय आपके लिए बहुत ही सुखनुमा व्यतीत होगा। घर में नज़दीकी संबंधियों के आगमन से प्रसन्नता आपको मिलेगी। इस समय लाभदायक परिस्थितियां भी आपको मिल रही है।
दोस्तों, रुके हुए कार्य में गति आएगी। सिर्फ दिल की अपेक्षा दिमाग से काम लेना होगा, आपके लिए बेहतर साबित होगी।
आप अपने अंदर बहुत अधिक ऊर्जा व आत्मविश्वास का अनुभव करेंगे और इस वजह से अपने कार्य को बेहतरीन कार्य रूप देने में भी समक्ष रहेंगे। दोस्तों, घर में अनुशासन तथा व्यवस्था बनाए रखने में आपका महत्वपूर्ण योगदान रहेगा। कोई धार्मिक आयोजन संबंधित तैयारियों में भी समय व्यतीत होगा। सरकारी गतिविधियों में भी आपको बेहतर मुनाफा होने की संभावना है। उच्च अधिकारियों के संपर्क में रहें। दोस्तों, दूसरों की व्यक्तिगत बातों पर ज़्यादा ध्यान न देकर अपने कामों के प्रति एकाग्रचित रहें। समय उपलब्धियों वाला है, इसका भरपूर सहयोग करना जरूरी है। किसी भी कार्य को करने से पहले उसकी रूपरेखा तैयार करने से उचित सफलता मिलेगी। दोस्तों, आपके साथ विष्णु जी परछाई बनकर चलेंगे। आपके हर मुश्किल से मुश्किल काम आसान करने वाले हैं, इसलिए आप प्रयासरत रहें। दोस्तों, किसी नज़दीकी दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ मनोरंजन व मेल मिलाप में बेहतर समय व्यतीत होगा तथा पिछले कुछ समय से चल रही किसी समस्या का भी समाधान मिलेगा। अपने मेहनत व पराक्रम के बल पर किसी भी मुश्किल काम को पूरा करने में समर्थ रहेंगे। दोस्तों, किसी प्रभावशाली व्यक्ति की मदद से आपको महत्वपूर्ण जानकारी हासिल होगी। आप अपने अंदर अद्भुत ऊर्जा महसूस करेंगे। युवा वर्ग अपने भविष्य संबंधी गतिविधियों को लेकर पूरी तरह गंभीर रहेंगे। घर में नज़दीकी संबंधी के आगमन से सुखनामा माहौल रहेगा। दोस्तों, नेगेटिव की बात करें तो रिश्तेदारों के आगमन से कुछ काम रुक सकते हैं। साथ ही अनावश्यक खर्चे की वजह से बजट बिगड़ सकता है। बच्चों की गतिविधियों को नज़रअंदाज बिल्कुल न करें, इसमें इन्हें उचित मार्गदर्शन की जरूरत है। मित्रों अथवा किसी संबंधी के साथ व्यक्तिगत कारणों को लेकर वाद विवाद की स्थिति बन सकती है, इसलिए थोड़ी सावधानी बरतें। कभी-कभी ऐसा लगेगा कि जैसे भाग्य साथ नहीं दे रहा है, परंतु यह सिर्फ आपका वहम ही होगा, इसलिए सकारात्मक बने रहें। दोस्तों, बाहरी गतिविधियों में अधिक समय व्यतीत करने से आपके अपने काम अटक भी सकते हैं। यह समय अपने कार्यों के प्रति फोकस रहने का है। आकरण आपका गुस्सा आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है। कुछ समय एकांत ध्यान आदि में जरूर व्यतीत करें। परिवार में कुछ मतभेद और अलगाव होने जैसी स्थिति पर विचार विमर्श होगा। धैर्य और विवेक से कोई भी निर्णय लें। हालांकि मामला शांतिपूर्ण तरीके से सुलझ भी जाएगा। घर के किसी सदस्य के स्वास्थ्य को लेकर भी चिंता बनी रहेगी। दोस्तों, दोपहर बाद किसी काम के अटक जाने से चिंता रह सकती है। कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेने से पहले उसके बारे में पूर्ण विचार अवश्य करें। खर्चों की वजह से हाथ कुछ तंग रहेंगे। उधार दिए हुए पैसे की वापसी के लिए प्रयास करें। दोस्तों, बात कर लेते हैं व्यवसाय की। बिजनेस मामलों में सभी फैसले खुद ही लें और अपनी योजनाओं को सीक्रेट रखें। बिजनेस के कामों में ज़्यादा ही लोन लेना परेशानी की वजह बन सकता है। बेहतर की क्षमता के अनुसार ही काम करें। दोस्तों, जॉब और बिजनेस की आंतरिक व्यवस्था में बदलाव लाने के लिए ज़्यादा खर्चा करना पड़ सकता है। मशीनरी और खान पान संबंधी बिजनेस में बेहतरीन अनुबंध मिल सकते हैं।
कोई नया काम शुरू करने की योजना बना रहे हैं तो समय अच्छा है। ऑफिस में सहयोगियों के साथ अच्छा तालमेल रखें। व्यवसाय से संबंधित कोई नया प्रोग्राम करने वाले हों तो इसके बारे में पहले अच्छी तरह जांच पड़ताल करना जरूरी है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट संबंधी बिजनेस में सोच समझकर ही कोई फैसला लें। जल्दबाजी की वजह से नुकसान हो सकता है। नौकरी पेशा लोगों को अपने फाइलें और दस्तावेज संभाल कर रखें। दोस्तों, आज मार्केटिंग और यात्रा संबंधी गतिविधियों को स्थगित रखें, क्योंकि इस समय कार्य क्षेत्र पर आपकी उपस्थिति जरूरी है। सरकारी गतिविधियों से जुड़े बिजनेस में अचानक फायदा हो सकता है। नौकरी पेशा लोगों पर उच्च अधिकारियों का दबाव रहेगा। दोस्तों, प्रॉपर्टी खरीद बिक्री संबंधित बिजनेस में फायदा होने के योग बन रहे हैं। कोई बेहतरीन डील होने की संभावना है। व्यावसायिक गतिविधियां सुचारू रूप से चलती रहेगी, हालांकि इनके परिणाम मिलने में कुछ विलंब रहेंगे। ऑफिस में प्रमोशन को लेकर कोई खुशखबरी मिल सकती है। दोस्तों, आपको पिछले कर्म के फल मिलेंगे। आप दिन दोगुनी और रात चौगुनी करेंगे। आप व्यवसाय में कोई भी पूंजी लगाएंगे, आपको अवश्य सफलता मिलेगी। दोस्तों, कार्यस्थल पर कर्मचारियों को लेकर कुछ समस्या आ सकती है, इसलिए किसी भी बाहरी इंसान का दखल आंतरिक व्यवस्था पर न होने दें। अधिकारी और बड़े लोगों के संपर्क में बना रखना व्यवसाय के लिए फायदेमंद रहेगा। वहीं बात कर लेते हैं लव लाइफ की। दाम्पत्य संबंधों में मधुरता बनी रहेगी, प्रेम प्रसंग में भी नजदीकी आएगी। दोस्तों, पति पत्नी के बीच कुछ नोकझोंक की स्थिति बन सकती है, थोड़ी सी सूझबूझ से काम लें, जल्दी समस्या हल हो जाएगी। आज घर का माहौल प्रेमपूर्ण और सुखनामा रहेगा। प्रेम संबंधों में गलतफहमी की वजह से दूरियां आ सकती है। किसी भी परेशानी में जीवन साथी तथा पारिवारिक सदस्यों की सलाह संजीवनी का कार्य करेगी। बेहतर संबंधों का असर घर की सुख शांति को खराब कर सकता है और घर का वातावरण भी सुखद और सौहार्दपूर्ण बना रहेगा। प्रेमी प्रेमिका को मुलाकात का अवसर मिलेगा। पति पत्नी का घर तथा एक दूसरे के प्रति प्रेमपूर्ण और उचित सामंजस्य का भाव रहेगा। प्रेम प्रसंग में भी मर्यादा और सुखनामा बना रहेगा। घर परिवार में सुखद और सामान्य से पूर्ण वातावरण रहेंगे, परंतु प्रेम संबंधों में समय नष्ट होने के अलावा और कुछ हासिल नहीं होगा। बात कर लेते हैं आपके स्वास्थ्य के बारे में। अनियमित दिनचर्या और खान पान का असर स्वास्थ्य पर पड़ सकता है, परहेज करना जरूरी है। दोस्तों, पेट खराब होने की वजह से भूख ना लगना और अपच जैसी समस्या रहेंगे। समय दिनचर्या रखना अवश्य है। अत्यधिक काम की वजह से शारीरिक और मानसिक थकान रहेगी। समय समय पर उचित आराम भी लेना जरूरी है। चलिए दोस्तों, आप बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, गुरुवार के दिन स्नान निर्वत होके केले के पेड़ में नियमित पूजा करने से देवी लक्ष्मी प्रसन्न होती है। भगवान विष्णु और देवी लक्ष्मी को केले का नियमित भोग लगाने से वे अति प्रसन्न होकर भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। दोस्तों, गुरुवार के दिन केले के पेड़ में जल और कच्चा दूध चढ़ाने से गुरुगृह से संबंधित दोष पूरे होते हैं और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगे।
दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों आपका भाग्यशाली रंग ब्लू है और भाग्यशाली अंक चार है। दोस्तों भगवान विष्णु का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय विष्णुदेव जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।